आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हाँ, क्वेश्चन देखते हैं। A gas can be compressed to a fraction of its volume. The same volume of gas can be spread all over a room. The reason for this is that. अभी जो गैस, इस क्वेश्चन बोल रहा है कि जो गैस है उसको हम लोग कंप्रेस करके बहुत कम वॉल्यूम में भी उसको क्या कर सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं, और उसी जो कंप्रेस वॉल्यूम है उसको हम लोग कितना भी बढ़ा करके फैला सकते हैं। ठीक है, तो गैस का वॉल्यूम हम लोग, कहने का मतलब ये है कि गैस को हम लोग कितना भी कंप्रेस कर सकते हैं और कितना भी हम लोग उसको फैला सकते हैं। इसका रीज़न क्या है, रीज़न आपसे पूछा है। आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो ये गैस को हम जितना भी चाहे उतना कंप्रेस कर सकते हैं, या कहने का मतलब ये है कि गैस बहुत ज़्यादा कंप्रेसिबल होता है, और अगर उसको रख दिया जाए किसी भी कंटेनर में या रूम में तो वो उसका पूरा वॉल्यूम को एक्सेप्ट कर सकता है। तो गैस का वॉल्यूम का मतलब होता है कुल मिला के गैस के मॉलिक्यूल्स को मूव करने के लिए कितना आ, जो वॉल्यूम है वो अवेलेबल है, उसको बोलते हैं हम लोग गैस के, गैस का वॉल्यूम। ठीक है, तो पहली बात तो ये कि जो गैस है उसके गैस के पार्टिकल्स के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स होते हैं, ठीक है, उनका वो बहुत नेग्लिजिबल होते हैं और काफ़ी दूर दूर ये लोग पार्टिकल्स क्या होते हैं, होते हैं। अभी ये गैस फॉर्म में आते हैं। सॉलिड में क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स काफ़ी अच्छा होता है, सॉलिड बना के रखता है वो। लिक्विड में क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स थोड़ा सा अच्छा होता है, लिक्विड फॉर्म में रहता है। लेकिन गैस के पार्टिकल्स के बीच में कोई इतना नेग्लिजिबल फोर्स होता है कि इनको, इनके बीच में अट्रैक्शन होता ही नहीं है। अट्रैक्शन और रिपल्सन इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, इसकी वजह से इनके बीच में कोई, कोई, कोई भी अट्रैक्शन है नहीं। ठीक है, तो अब ये दूर दूर रहेंगे, मतलब इनको फैलाया जा सकता है आराम से। और चूँकि इनके बीच में अट्रैक्शन नहीं है, इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा स्पेस आ जाएगा। स्पेस आने की वजह से इनको हम लोग आराम से क्या कर सकते हैं, फैला सकते हैं, क्योंकि खुद भी फैल सकते हैं ये। और चूँकि इनके बीच में जो स्पेस बना है, ठीक है, उसको हम लोग कंप्रेस करना चाहें अगर तो आराम से कंप्रेस भी कर सकते हैं, क्योंकि इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। जब हम कंप्रेस करेंगे तो वो स्पेस धीरे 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 क्या होगा, कम हो जाएगा। लेकिन इनके बीच में काफ़ी इतना सारा स्पेस है कि सारे मॉलिक्यूल्स एक छोटे से पार्ट में भी आ सकते हैं इस वॉल्यूम के। इतने यहाँ पे क्या होगा, अगर मैंने सबको कंप्रेस कर दिया तो एक छोटे से वॉल्यूम में भी क्या होगा, कंप्रेस होकर इकट्ठा हो जाएंगे एक तरफ, क्योंकि इनके जो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो स्पेस है वो बहुत ज़्यादा है। ठीक है, अब ये स्पेस हुआ क्यों? क्योंकि बिकॉज ऑफ इनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स या फिर रिपल्सन फोर्स बहुत ज़्यादा कम होता है गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में। ठीक है, रैंडम मूव करते रहते हैं ये। इसकी वजह से क्या होगा, ये हाईली कंप्रेस हो जाता है, क्योंकि बीच में जो स्पेस है ये, ये ज़्यादा फैक्टर, जो ये ज़्यादा बड़ा फैक्टर है गैस के कंप्रेशन के लिए, ठीक है, या गैस के एक्सपेंशन के लिए। अब गैस का एक्सपेंशन जब होगा, उनके बीच में स्पेस बढ़ेगा, कितना भी बढ़ सकता है वो। और जब गैस का कंप्रेशन होगा, चूँकि इनके बीच में स्पेस काफ़ी अच्छा है, उसको हम लोग कंप्रेस करके छोटे से वॉल्यूम में भी इकट्ठा कर सकते हैं। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। आपको जो मेरा आंसर है वो यही है बस, जो आपका स्पेस से रिलेटेड है। ठीक है, तो पहला जो आपके पास है ऑप्शन वो है the volume occupied by molecule of gas is negligible as compare to total volume of the gas. ये इसका कंपैरिजन का रीज़न नहीं है, ठीक है, ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन जो आपसे क्वेश्चन में बोला गया है उसका रीज़न नहीं है ये। Volume occupied molecules of the gas negligible as compare to total volume of the gas, मतलब जो total volume of the gas में जो गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका वॉल्यूम काफ़ी कम होता है, क्योंकि मॉलिक्यूल का वॉल्यूम काफ़ी कम होगा इस, इस कंपेरिजन ऑफ जो आपके पास कंटेनर है उसका वॉल्यूम मान लीजिए वी है, और जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं उनका वॉल्यूम मैंने मान लिया स्मॉल वी है, तो वी बहुत बड़ा होगा वॉल्यूम से। ये, ये सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है हमारे स्टेटमेंट को। स्टेटमेंट ये है कि इसके वॉल्यूम को कितना छोटा कर सकते हैं और कितना बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। उसका रीजन बस यही है कि इनके बीच में स्पेस काफ़ी ज़्यादा होता है। दूसरा ऑप्शन है gases consist of molecule which are in the state of random motion. Random motion भी होती रहती है इनकी, पर ये कोई रीजन नहीं हुआ कि इनको कंप्रेस कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। रैंडम मोशन कोलाइडल में भी होती है, ठीक है, लेकिन उनको इतना अच्छे से कंप्रेस या एक्सपेंड नहीं कर सकते, ठीक है। थर्ड, कोलाइडल मैंने जो बोला है वो मैं कर रहा हूँ लिक्विड के लिए, ठीक है। Third, gases consist of molecules having very large molecular space which can be reduce और इंक्रीज्ड। ये आपका आंसर होगा यहाँ पे, क्योंकि इनके बीच में जो स्पेस है उसको हम लोग बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं इजीली, क्योंकि इनके बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स रिपल्सन फोर्स काम करता ही नहीं है। तो जितना आप पास लेके आओगे ऐसा नहीं कि वो फोर्स काम करना शुरू कर देगा, वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट रहते हैं, ठीक है। बहुत कम फोर्स काम करता है रियल गैसेस के केस में। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।